अध्यक्ष महोदे, मैं जिन वातों के लिए जीवन भर लड़ते आया, और आज वो शपना पूरा हुआ है, कि समाजबादी आंदोलन में हमारे उची जाती के लोग, जिनको मैं आज स्मरन करता हूँ, यह लोग जब हमारे साथ समाजबादी आंदोलन में चलते थे और कहते थे डाक्टर लोहिया बांधी गांट पिछडा पावे स्व में साथ, तो उस समय जब उनके घर पर में जाता था, वो साधानन परिवार के गरीब सब थे, तो वो मुझको कहते थे कि कभी आप लोगों का राज आएगा, तो यह उची जाती के ब्रामन के भी गरीब बच्चे हैं, उनके लिए भी सोचिएगा, तो उनके मन में एक अर्मान था, कि कभी पिछडी जाती का ऐसा आदमी सत्ता में आएगा, जो संपूर्ण समाज के समग्र विकास के लिए सोचेगा, और उस दिन उनके जाती के गरीबों के भी बच्चे की अर्मान को पूरा करेगा, मैं सोचता हूँ वह दिन आ गया, बिहार के अंदर रामान अंतिवारी, कपिल देव सिंग, सुरी क्रिश्न सिंग, सचिदानन सिंग, ये लोग करपुली ठाकुर के नितिरुत में जब लरते थे मैं जानता हूँ जब बाभू सतेंदर नायन सींगे 7,77 में करपुली ठाकुर जी के नितिरुत का संघर्ष हुआ था उस समय मेरी पाटी में उस समय जनता पाटी में 33 राज़पूर थे उसमें से 17 राजपूतों ने करपुरी ठाकुर का समर्थन किया था अब अबु सतिंद्राइन सिंग का समर्थन नहीं किया था क्या उनका अर्मान नहीं था इसलिए 77 में जब करपुरी ठाकुर ने आरक्षन दिया 26% उन्होंने दिया 12% पिछडा एनेक्षर 1 8% एनेक्षर 2 3% महिला 3% आर्थिक दिरिश्टी कोन से गड़ीब उन्होंने सुर्वात की थी वहां थे आज उसको बरते बरते हम यहां तक आए है पिछला बर्ग कमीशन का जब सवाल आया इतने दिन नहीं हुआ जाने जीजिए लेकिन मुझे लोग कहते थे कि भारते जन्ता पाती कभी पिछला बर्ग राष्टे आयो को सम्वेधानिक दर्जा दे पाएगी उची जातियों के पाती हभाले हैं यह कभी करेंगे लेकिन जब यह आरक्षन का पिछला बर्ग आयो को राष्टे आयोग का दर्जा दिया गया सम्वेधानिक दर्जा तो उसके पास करने समय में भायराज नाचिंग सुस्मा सोराज जी अटबानी जी गदकरी जी ये कलाज मिश्र बैठे हैं इन सभी उची जातियक के लोगों पिछड़ बर गायोग को जब राष्टिय गायोग का दर्जा दिया तो क्या ही पिछड़े बर के लिए इनकी कुर्मानी नहीं है क्या इनके इस कुर्मानी को भूल जाएंगे मैं के वल इतना ही कहना चाहूंगा देश में दो विचार धारा का द्वंद रहा है चाहे वो सबर्न हो चाहे अवर्न हो चाहे कुबर्न हो चाहे पिछड़ा हो चाहे दलित हो एक है कटर पंथी और एक है उदारबादी बाल मीकी से ले करके मैं वहाँ से सुरू करणगा बाल मीकी से लेके समाजबादी आंदोलन की धारा में आज भारतिये जनता पाटी में राजनाज सिंशी जिलेके सुस्मा सुराज तक उसे बाल मिकी के उदार पंथी पर धारा के प्रति पोसक हैं इसलिए मैं इस सबों को धनिबाद देता हूँ आज उन्होंने स्री नरेंद्र मोदी जब एक पिश्रे बर्के हैं उन्होंने इस आरक्षन को लाया है जिस्ता मैं करपुरी ठाकुर के नितुर्त में अध्यक्जी और हमारे साथियों उची जाती के साथियों मुझे कंधा पर लेके नेता बना रहे थे कि आज इस सदन में गरजने वाले लोग हैं उनका कहीं जनम भी नहीं हुआ था हमने क्या क्या नहीं भोगा और उसको भोगते हुए यहां तक आए हमने सब देखा अभी धरमेंद्र जी बोल रहे थे क्या वो भूल जाते हैं कि मुलायम सिंगर अखलेस के बनाने में जनेसर नुश्रा का इनके पसीना से कम जोगदान है मुहन सिंगा कम जोगदान है राज नरान का कम जोगदान है क्या बात करते हो क्या बात करते हो धनिबाद तो उनको ये उची जाती के लोगों को ड कर लोह ने कहा था कि आढ़ नमक बन जाओ खाद बन जाओ-फाद बन जाओ तब आपके इस खाद पर इस नमक पर पिछ्रे और दली समाच के कमल खिलेंगे जो उन्होंने खाद बनने का काम किया पशिना देने का काम किया परिश्रम देने का काम किया आज पिशिरे दलित के हाथ में सत्ता आई है तो उन गरीब उची जाती के गरीब बेटों के आँख के आँशू नहीं पूछोगे तो ये राजनितिक पाप होगा इसलिए मैं आप प्रार्षना करता हूं जड़ा उदार बनके सोचो कठर पंथी धारा का मैं सब जिन से विरोधी रहा हूं कठर पंथी कोई भी धारा हो चाहे संप्रदाई को चाहे धार्मी को चाहे राजनेती को ये कठर पंथी जातबाद की धारा से में लड़ते आया अगर नहीं लड़ता तक उस कट्टरबाद के विरुद मैं लरते आया हूं और जीवन के अंतिम चंगता लरूंगा भारत ने हमेशा उदारबादी धारा को समर्थन किया है माना है आज यह विधेक उसको लाके समाजिक समरस्ता लाने में उच निच का भेद मिटाने में अंत में मैं कहूंगा सुस उसमें वोपिनात मुंडे जी के ने तुर्त में हम पिछडों ने भाजपा में कहा था कि आरक्षन सुईकार है लेकिन महिला आरक्षन में पिछडे और दलित के लिए भी आरक्षन का प्रावधान होना चाहिए मानिय अडबानी जी का अपने घर पर सब को बुलाए पाटी में साहमती बनी उस विधियेक में आया की साहिब इनको मिलना चाहिए लेकिन जब कभी हम पिछडा की बात डालते हैं तो कांग्रेस पाटी उसमें टांग लगा देती थी कि इसमें आल्प संध्यक भी घुसाओ माने इनका पिछडा से क्या दूसमनी है मुझे समझ में नहीं आया आदाद भारत में मैं कांग्रेस पाटी से पूछना चाहता हूं किनों ने अखिल भारती अस्तर पर पिछडी जाती का एक भी नेता पाइदा किया हो तो बताओ प्रादेशी कस्तर पर किये हो तो बताओ आपने पिछडा पिछडी जाती का इसलिए भी रोध किया कि गैर कांग्रेस बात की राजनीती का भी रोध करने बाला सबसे अगरिम पक्ती में पिछडी जाती का था मुनि अप्पा जी हाथ उठाओ पीछे पीछे डोल बजाने वाले की गिंती नहीं होती है गिंती होती है जो आगे चलता है आगे कौन था क्या मिला आपको इसलिए मैं अपनी बानी को बिडाम देते हुए आज हिंदुस्तान में इस लोग सभा टीवी पर करोरों लोग इसको देख रहे हैं पिछरे देख रहे हैं दलित देख रहे हैं सबर्म देख रहे हैं सब सुन रहे हैं मैं उन सबों से हाथ जोड़के प्रार्थना करता हूँ कि आओ स्री नरेंद्र मोदी ने जिस उधारबाद की धारा बहाई है उस उधारता को लेके चलो सबका साथ सबका विकास अगर वो जुला जोड़ना में गैस बंटा गया तो सबसे ज़्यादे पिछड़ा है दलित है अनुसुचित जाती है मुस्लिम है कहां उसमें कोई भ के लिए है आज उची जाती के निर्वल और निर्धन के लिए भी यारक्षन का विद्येक आया है मैं उसका समर्थन करता हूं स्वागत करता हू appeals और देश के क्रोर नोजवानों को कहता हूं उठो नए भारत के निर्मण के लिए एक नया सुराज का वुदर हुआ है नरें श्री हुकमदेव नाराहिन यादा मोद्या मार्मानिय मंत्री जी से जाना चाहता हूँ कि इस देश में गाव में गरीम मज़ूर पिछडे दलित ऐसे हैं जो हजारों आदमी डाक्टर को देखने के लिए तरस्ते रहते हैं भगबान मिलना स्कूलव है डाक्टर मिलना दुरलव है तो जब डाक्टर ही नहीं मिलता तो दबा कहां से मिलेगी और जब दबा नहीं मिलेगी तो करेगा क्या तो आप समझ लिजा मौत भी मिलेगी तो कफण नहीं मिलेगा तो इसलिए मैं आप से जाना चाहता हूँ कि जो इस देश में आयुवेदिक दिस्पेंसरी है या आयुवेद का इलाज है युनानी इलाज है या देशी पधती से इलाज है जो गाउं में सहर सुलब तरीके से उपलब्ध होता था तो आप उस देशी पधती से इलाज करने वाले लोगों के सिक्षित करने के लिए उनको रोजगार देने के लिए उनको न्यूक्त करने के लिए और अधिक से अधिक उनको डिस्पेंसियों में उस्दालियों में न्यूक्ती दिलाईए जिस्टे कि गाउं के असली लोगों को परम प्रागत भाई दिसास्त्र के जो पंडित लोग हैं उनके परिवार के लोगों को रोजगार मिल सकेगा और गाउं के लोगों को सब्सक्राइब क्या है आप इस पर सोचेंगे मेडम माने सदस ने बहुत ही अच्छा स्वाल पूछा और हम सोचेंगे नहीं हम सोच लिए और कर रहे हैं नेशनल रूरल हैल्ट मिशन में जहां केंद्रीय सरकार की तरफ से हर साल 15,000 करोड रुपया राजे सरकारों को दिया जाता है इंफरस्ट्रेक्टर के लिए डिस्टिक लेवल पे सब डिस्टिक लेवल पे प्राइनरी हैल्ट सेंटर पे सब सेंटर पे उसमें जहां केंद्रीय सरकार की तरफ से ज्यादा डॉक्टर्स जो राज-सरकार नहीं दे पाते हैं जहां कमी हैं कंट्रिक्चुल अपॉइंट पर रखने की प्रवधान है और उसके साथ साथ ही आईश के डॉक्टर्स चाहे वो आयरवेदा के हों, यूनानी के हों, सिद्धा के हों ये डॉक्टर्स लगाने का प्र प्राइमरी हैंटर पे वहां उसी बिल्डिंग के अंदर नई बिल्डिंग के अंदर आयुश आयरविदा या यूनानी या सिद्धा तोंकि अलग अलग जगाहों पे हैं ये इस्पेंसरियां उसका प्रवधान्दी रखा गया है जोसका हम को लिक्वेशन कहते हैं और हमारी तरफ से ये राज़ सरकारों को सकत हिदायत है कि जो नई बिल्डिंगें बनी और जो बन रही हैं उनमें को लोकेशन जरूरी होना चाहिए ताकि जब डिस्पेंसरी में कोई भी मरीज जाए उसके पास दोनु किसम की दवाईयां मौजूद वहां उसी एक छट के न ज़्यादा कंट्रेक्च्वल अपॉइंट्मेंट्स हुई हैं केंद्रिय सरकार के पैंसे के द्वारा इन दिस्ट्रिकूंग और सब दिस्ट्रिकूंग प्राइनरी हेल्ट सेंटर में इसमें तक्रीबन एक तिहाई यूनानी और आईरवेदा के डॉक्तर्स भी हैं वेसर लूब 2, 24, सेप्पी, सेगजी, सेगजी, और दॉद्स